मैं आपको इंसल्वंसी एंड बैंक्रप्सी कोड एंड आई बीसी का उधान देना चाहता हूं सात्यों हमारे देश में कर्ज को लेकर एक अजीब सी परंपरा थी कि कोई गरीब या निम्न मद्यमबर का व्यक्ति एक लाख का कर्ज बैंक ले और उसे लोटा न पाए तो उसका बचना मुश्किल हो जाता था लेकिन इसके अलावा एक और तस्वीर से भी आप भली भारती परिचित रहें देश में हजारों ऐसी बड़ी बड़ी कंपनियां थी जो बैंक से है पांच-दस लाग नहीं पांच-दस करोड नहीं बलकि 500,000 करोड रुपिय का कर्ज लेती थी लेकिन अलग-अलग बजह से जब यह कंपनिया बिमार पढ़ती थी गाटे में चली जाती थी बैंकों का पैसा नहीं लोटा पाती थी तो इन कंपनियों को और कंपनियों के मालिक नहीं होता त। और साथ यों आज हांदी के बाद से सत्तर साल से देश में यही ववस्ता चली आ रही थे । जानता है ऐसा क्यों था ऐसा इसलिए था कि इन कंप्रियों को एक खास तरह का सुरक्षा कबच बिला हुआ था एक ऐसा सुरक्षा कबच जिसमें कुछ खास लोगों कुछ भास परिवार के निर्देश चलते थे ऐसा सुरक्षा कबच था जो बैंकों को कारेवाई से रोकता था जो कंपनियों को भी प्रोच्षाइद करता था कि क्यों लोटा हो बैंकों का पैसा कौन आपसे पैसे मांगने आ रहा है भाई और बहनों मुझे पता कि कितनी दिक्कत आई किस तरक के दबाव का सामना करना इन सॉलवनसी और बैंकरफ्सि कोर्ड बनाकर मैंने सुरक्षा चक्र को तोड़ दिया है आज मैं गर्व से कह सकता हूं कि बैंकों से करज लेकर बैठ जाने वाले बिमार कंपनी के बहाने देश का हजारों करोडों रुपिया लेकर बैठ ऐसे लोग ऐसी कंपनियां खूद अपना पैसा लोटाने के लिए आगे आ रही है भाई और भेनों सिर्फ दो साल में अब तक सवा लाग करोड रुपिये खुद चलकर ऐसी कंपनियों ने बैंकों को और अपने देंदारों को लोटाया है इस में से बहुत सारी रासी छोटे सप्लायर्स की थी छोटे उद्यमों की थी MSM सेक्टर की थी जिन कंपनियों पर इस कानून का डंडा चला है ऐसी कंपनियों से अब तक पौने दो लाग करोड रुपिये का कर्च वापिस लिया जा चुका है यानि एक तरह से देखे तो 2016 में जो नया कानून बनाया उसके बाद करीब करीब तीन लाग करोड रुपिये का कर्च इन करोड़ पतियों ने इनकी कंपनियों ने अपने बैंकों को अपने देंदारों को चुकाने के लिए मजबूर होना पड़ा है और पैसे देने पड़े है और ये प्रक्रिया आज भी जारी है ताथ्यों इसी तरह बैंकों को लूट कर जो भगोड़े हो जाते हैं उनके लिए भी सक्त कानून अपना काम कर रहा है अब देश में ही नहीं विदेशों में भी ऐसे अपराद्यों की संपती कुर्क हो रही है ऐसे तमाम अपराद्यों को दुनिया के किसी भी कौने में छुपने की जगण नह मिले इसके लिए ये सरकार प्रतिबद्ध है साथियों ब्रश्चाचार को भारत में न्यून नॉर्मल मान लिया गया था भारत में यह तो चलता ही है अर इतना तो चलता ही है अगर कोई सामने से आवाज उठाता था तो नियम की काईदों की याद दिलाता था तो सामने से तुरंट जवाम मिलता था यह भारत है यहां ऐसा ही चलता है ऐसा क्यों चलना चाहिए कब तक चलना चाहिए तत्यू को वहसा ही क्यों रहेगा चाहिए ऐसी स्तित्य को बदलना क्यों नहीं चाहिए साथ्यों पिछले साड़े चार साल में मैं ऐसी स्थित्य को बदलने का प्रयास कर रहा हूं देश को पीछे ले जाने वाली बंदिशों को तोड़ने का काम कर रहा हूं कुछ लोग देश को भ्रमित करने में जुटे हुए हैं लेकिन मुझे सत्य की सक्ति पर भरोसा है और सत्य निष्ट देश वास्यों पर मेरा भरपूर भरोसा है